आज कि इस वीडियो में हम नौमार्श के इतिहास के बारे में बात करने वाले हैं। उस्ताद जाकिर हुसेन एक भारती तबला वादक, ताल वादक, संगीत कार, संगीत निर्माता और फिल्म अभिनीता है। उन्हें 1988 में पदम स्री और 2002 में भारत सरकार द्वारा पदम भूशर से सम्मानित किया गया था। जाकिर हुसेन का जन्म नौमार्श 1951 को प्रसित तबला वादक उस्ताद अल्लह रखा के सबसे बड़े बेटे के रूप में हुआ था। तो वहीं नौमार्श की दिन कईयन्य महत्पूर घटनाएं भी हुई जैसे नवल राम लक्षमी राम पांड्या एक गुजराती आलोचक कवी निबंदकार नाटककार संबादक सिक्षावित और समास सुधारक थे जिनका जन्म नौमार्श 1936 को हुआ था। नवल राम लक्षमी राम को आधुनिक गुजराती सहित में सबसे महत्पूर व्यक्ति माना जाता है। 1931 में महराज हरी सिंग के पुत्र करन सिंग का जन्म 9 मार्श 1931 को हुआ था। वे एक भारती राजनितिक कवी और परोपकारी व्यक्ति थे। वही 1947 में जवेर चंद कालिदास मेगानी गुजरात के कवी समास सुधारक, लेखक और स्वतंतरतास सेनानी थे। वे गुजराती सहित के छेत्र में एक जाना पहचाना नाम है जिने महत्मा गांधी ने अनायास राश्ट्री शायर की उपाजी दीती। चवेर चंद कालिदास का निधन 9 मार्ज 1947 को हुआ था।